अपनी रियल्स भी बनाकर इंस्टाग्राम पर अप्लोड करते होंगे तो क्या आप जानते हैं कि आपका इंस्टाग्राम अपांड जो है वो पर्सनल है या क्रियेटर अगर आप यह बात नहीं जानते तो यह वीडियो आपके लिए फ्रेंड तो फ्रेंड वीडियो को पूरा एं तक देखें आपका इंस्टाग्राम अचौंड जो हो पर्सनल अकौंट होता है इस वीडियो में मैं आपको बताओंगा कि आप अपने पर्सनल account को as a creator account में कैसे switch कर सकते हैं और वीडियो के end में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप अपने Instagram की monetization की eligibility को कैसे check कर सकते हैं so friends वीडियो को complete end तक देखना मैं one by one step आपके साथ डिस्कुस करूंगा तो first step अपने Instagram account को open करें second step अपनी profile पर click करें step number 3 top right side में corner पर click करें next settings पर click करें settings के ओपर click करने के बाद यहां पर step number 4 account वाले options पर click करें step number 5 थोड़ा निचे scroll down करके यहां पर आपको switch to professional account का option जो होगा वहां पर click करेंगे आपके पास यहां पर next one by one आप यहां पर continue के ओपर click करें step number 6 अपने account की category को select करें next display on profile पर click करें और नीचे डन पर click करें रन्स तो next step step number 7 creator को select करें और next पर click करें so next click on ok so friends professional dashboard में यहां पर right side corner में setting का logo दिख रहोगा उसके उपर click करें so creator के page के last में आप monetization status चेक कर सकते हैं so इस option पर click करें ऐसे आप अपना monetization status चेक कर सकते हैं friends so next यहां पर monetization status के आगे जो arrow आपको दिख रहा है आप इस पर whole time click करें so next यहां पर आपको एक pop-up show होगा यहां पर आपके पास लिखा होगा यह creator account is ready यहां पर आप skip कर सकते हैं friends so आपका creator account ready हो गया है so friends आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी हो helpful लगी हो वीडियो को like करें और मेरे YouTube चैनल को subscribe जरू करें thanks for watching trends